जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं दुर्गा पूजा पर आसान शब्दों में निबंध। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो आइए शुरू करते हैं। दुर्गा पूजा हिंदू धर्म का एक प्रसिद्ध एवं महत्वपूर्ण त्यौहार है जो शक्ति की आराधना का पर्व है। यह पर्व दुनिया भर में दुर्गा उत्सव के नाम से विख्यात है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार दुर्गा पूजा को प्रति वर्ष अश्विन के महीने मनाया जाता है। ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार दुर्गा उत्सव सितंबर या अक्टूबर के महीने में आता है। दुर्गा पूजा में षष्ठी, महासप्तमी, महाअष्टमी, महानवमी और विजयदशमी तिथि का विशेष महत्व है। इस पर्व को बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना जाता है। दुर्गा पूजा का उत्सव निरंतर दस दिनों तक चलता है। इस त्योहार को देवी दुर्गा के भक्तों द्वारा बहुत ही उत्साह एवं जोश के साथ मनाया जाता है। दुर्गा पूजा की वास्तविक शुरुआत षष्ठी तिथि से होती है। इस पर्व को पश्चिम बंगाल, असम, उड़ीसा, त्रिपुरा, मणिपुर, बिहार और झारखंड में बड़े ही हर्षोल्लास एवं श्रद्धा भाव के साथ मनाया जाता है। दुर्गा पूजा में देवी दुर्गा की उपासना एवं आराधना की जाती है। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि देवी दुर्गा द्वारा बुराई के प्रतीक राक्षस महिषासुर पर विजय प्राप्त करने के रूप में दुर्गा पूजा का त्यौहार मनाया जाता है। यही कारण है कि दुर्गा पूजा के उत्सव को बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना गया है। दुर्गा पूजा से जुड़ी एक अन्य मान्यता ये भी है कि दुर्गा पूजा के दौरान स्वयं माता दुर्गा कैलाश पर्वत को छोड़कर धरती पर अपने भक्तों के बीच निवास के लिए आती है। अपने भक्तों पर कृपा बरसाने के लिए देवी लक्ष्मी, देवी सरस्वती, कार्तिकेय और गणेश के साथ माता दुर्गा धरती पर प्रकट होती है। इस पर्व से जुड़ी एक और मान्यता है कि भगवान राम ने रावण को मारने के लिए देवी दुर्गा की आराधना कर उनसे आशीर्वाद प्राप्त किया था।
श्री राम ने दुर्गा पूजा के दसवें दिन रावण का संहार किया, तब से उस दिन को विजयदशमी कहा जाने लगा। माँ दुर्गा के नौ रूपों से सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है कि एक स्त्री के अनेक रूप हैं। वह सहज है तो कठोर भी है, सुंदर है तो कुरूप भी है, सहनशील है तो क्रोधी भी है। उसको कम आंकने की भूल नहीं करना, वरना विनाश निश्चित है। जैसे महिषासुर का अंत हुआ, उससे सभी देवता त्रस्त थे, लेकिन एक स्त्री के द्वारा उसका अंत हुआ। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।